किसी शायर ने क्या खरी बात लिखी है, मोहब्बत की कोई हद, कोई सरहद नहीं होती। आए दिन हम ऐसे किस्से सुनते हैं जब सात समंदर पार दो लोग आपस में मिलते हैं, शादी करते हैं और एक हो जाते हैं। प्यार के किस्से यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन जब भारत और पाकिस्तान के लोगों के बीच इश्क होता है तो कहानी कुछ हैरान करने वाली होती है। भारत और पाकिस्तान सरहद पर आए दिन आतंकी घटनाएं होती हैं और ये आम सी बात लगती है, लेकिन ऐसे में इन देशों के लोगों के बीच प्यार की खबरें मीडिया में सुर्खियां बन जाती है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. Rajasthan के Churu जिले में कुछ ऐसा ही हुआ। Churu के एक व्यक्ति को पाकिस्तानी महिला से इश्क हो गया। दोनों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए निकाह भी कर लिया। पाकिस्तानी बहू जब अपने ससुराल आई तो ये खबर मीडिया की सुर्खियों में आ गई। दरअसल पाकिस्तान के लाहौर की रहने वाली महविश और राजस्थान के Churu जिले के रहमान ने निकाह कर लिया। निकाह के दस्तावेज बनाकर 25 जुलाई को महविश इस्लामाबाद से भारत आई। महविश के परिवार वाले वाघा बॉर्डर तक उसे विदा करने भी आए। इधर रहमान के परिवार वाले भी वाघा बॉर्डर पहुंचे और बहू का स्वागत किया। रहमान के घर वाले महविश को लेकर Churu पहुंचे। वहीं रहमान अपनी पत्नी को लेकर रत्ना नगर थाने पहुंचा, क्योंकि महविश पाकिस्तानी है। ऐसे में स्थानीय पुलिस को दस्तावेज की जांच कराना जरूरी होता है। पुलिस ने महविश का पासपोर्ट और दूसरे दस्तावेज देखे। बता दें, सोशल मीडिया के ईमो ऐप पर रहमान और महविश की मुलाकात हुई थी। ईमो एक वीडियो कॉल ऐप है। महविश ने बताया कि वो पाकिस्तान के लाहौर की रहने वाली हैं और माता-पिता की मौत के बाद वो अपनी बहन सहीमा के पास इस्लामाबाद आ गई थी और साल 2006 में उनकी शादी हुई और उनके दो बेटे भी हैं। लेकिन महविश का अपने पहले पति से 2018 में डिवोर्स हो गया और 2022 में ईमो ऐप के जरिए महविश रहमान से मिली। वहीं रहमान की भी शादी साल 2011 में हुई थी। रहमान के भी दो बच्चे हैं। शादी के बाद रहमान का भी अपनी पत्नी के साथ डिवोर्स हो गया, लेकिन महविश अपने दोनों बच्चे पाकिस्तान ही छोड़कर आई हैं। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।